हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है आपका scientech biology में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम कुछ कॉमन यूज होने वाले iv fluids के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में हम डिफरेंट iv fluids के कॉम्पोजिशन और इसके यूज के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, पानी हमारे शरीर की हर कोशिका के लिए आवश्यक है। वास्तव में हमारा शरीर लगभग 60% पानी से बना है। जब आपके शरीर में पर्याप्त पानी नहीं होता तो इसे dehydration कहते हैं। डेंजरसली रूप से डिहाइड्रेट होने पर एक व्यक्ति को iv fluid की आवश्यकता होती है। इसके अलावा iv fluids का use surgery, nutrient replacement, medication और इमरजेंसी सिचुएशन में किया जाता है। दोस्तों, iv का मतलब होता है इंट्रावेनस, यानी जिसे vein के थ्रू दिया जाए। Intravenous fluid को intravenous solution भी कहा जाता है। iv fluid एक सप्लीमेंट्री fluid है जिसका यूज शरीर में नॉर्मल fluid वॉल्यूम और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को मेंटेन करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, मोस्टली iv fluids आइसोटोनिक होते हैं, जिसका अर्थ है उनमें सॉल्यूट की कंसंट्रेशन ब्लड प्लाज्मा के समान होती है। दोस्तों, iv fluids बेसिकली चार Types के होते हैं। इनमें एनएस यानी नॉर्मल saline, rl यानी रिंगर लैक्टेट, dns यानी डेक्सट्रोज नॉर्मल saline होता है। इसके अलावा d5 और d10 saline और इसके साथ साथ mannitol सॉल्यूशन भी होता है। इन सारे saline को पेशेंट के बीमारी और कंडीशन के हिसाब से लगाई जाती है। दोस्तों, आइए अब इन सारे iv fluids के कॉम्पोजिशन को और उसके यूज को डिटेल में जानते हैं। नॉर्मल saline सॉल्यूशन और एनएसएस एक क्रिस्टलॉइड आइसोटोनिक iv fluids है जिसमें वाटर और सोडियम क्लोराइड यानी साधारण नमक होता है। नॉर्मल saline सॉल्यूशन में 0.9% सोडियम क्लोराइड होता है जो ब्लड और आंसू में सोडियम की मात्रा के समान होता है। यह सबसे व्यापक रूप से इस्तेमाल किए जाने वाला fluid है क्योंकि यह विभिन्न प्रकार के कंडीशन के लिए सबसे इफेक्टिव fluid माना जाता है। इसका उपयोग वुंड्स को साफ करने, साइनस को साफ करने और dehydration का इलाज करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा इसका यूज बर्न इंजरीज और ट्रॉमा में हुए सोडियम लॉस को रिप्लेस करने के लिए भी किया जाता है। लेकिन इसका उपयोग हार्ट फेलियर, पल्मोनरी एडेमा और रीनल इंपेयरमेंट या ऐसी स्थितियों के लिए नहीं किया जाना चाहिए जो सोडियम रिटेंशन का कारण बनते हैं। रिंगर लैक्टेट यह एक क्रिस्टलॉइड आइसोटोनिक iv fluids है। आप अक्सर इस fluids को इमरजेंसी रूम, एम्बुलेंस और क्रिटिकल हेल्थ इशू से निपटने वाले अन्य स्थानों पर देख सकते हैं। रिंगर लैक्टेट में sodium lactate, sodium chloride, potassium chloride और कैल्शियम क्लोराइड होते हैं। यह सब इलेक्ट्रोलाइट्स है। इलेक्ट्रोलाइट्स नॉर्मल बॉडी फंक्शनिंग में बहुत ही काम आते हैं। जब बीपी कम हो जाता है या शरीर का पानी कम हो जाता है तब सिर्फ शरीर में पानी देने से काम नहीं बनता। पानी के साथ साथ इलेक्ट्रोलाइट्स भी शरीर में जाना बहुत ही जरूरी होता है। rl को हार्टमैन सॉल्यूशन भी कहा जाता है। इसका उपयोग उन लोगों में fluid और इलेक्ट्रोलाइट्स को रिप्लेस करने के लिए किया जाता है जिनमें ब्लड्स की मात्रा कम या लो ब्लड प्रेशर होता है। इसके अलावा इसका उपयोग मेटाबॉलिक एसिडोसिस के इलाज के लिए, केमिकल बर्न के बाद आंख धोने के लिए, dehydration और एक्यूट ब्लड लॉस में भी किया जाता है। दोस्तों, चूंकि लैक्टेटेड रिंगर में पोटेशियम होता है इसलिए इसका उपयोग रीनल फेलियर या रीनल कॉम्प्लिकेशन वाले पेशेंट में नहीं किया जा सकता क्योंकि इससे हाइपरक्लेमिया हो सकता है। दोस्तों, इसका उपयोग लीवर डिजीज वाले पेशेंट में भी नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि वे लैक्टेट को मेटाबोलाइज नहीं कर सकते। इसके अलावा यदि पेशेंट का पीएच लेवल 7.5 से अधिक है तो इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
दोस्तों, dns में 5% डेक्सट्रोज और 0.9% सोडियम क्लोराइड एक एक्टिव इंग्रेडिएंट्स के तौर पर रहता है। डेक्सट्रोज एक प्रकार का शुगर होता है। जब आप तीन चार दिन तक लगातार खाना नहीं खाते या बहुत ही बीमार होते हैं जिससे खाना खाया नहीं जाता या बुखार के केस में यह यूज होने वाला सबसे बेस्ट saline है। इसका उपयोग उन पेशेंट के इलाज के लिए किया जाता है जिसमें कोई बड़ी ब्लड लॉस या fluid लॉस हुआ हो, या यदि उसके ब्लड में कैल्शियम का लेवल कम है या इंसुलिन हाइपोग्लाइसीमिया के एक्टिव ट्रीटमेंट से गुजर रहे हैं। dns इन्फ्यूजन उन मरीजों को भी दी जाती है जिनके खून में पोटेशियम और सोडियम का लेवल कम होता है। dns इन्फ्यूजन dehydration या कार्बोहाइड्रेट की कमी वाले रोगियों में आवश्यक इलेक्ट्रोलाइट्स को रिस्टोर करता है। दोस्तों, चौथी और पांचवी saline है d5 और d10। d5 में 5% डेक्सट्रोज और d10 में 10% डेक्सट्रोज पाया जाता है। dns में डेक्सट्रोज के साथ साथ NaCl यानी सोडियम क्लोराइड भी पाया जाता है, पर d5 और d10 में सिर्फ और सिर्फ शुगर ही पाया जाता है। इसका इस्तेमाल हाइपोग्लाइसेमिक पेशेंट में किया जाता है। दोस्तों, diabetes के पेशेंट में d5, d10 और dns saline नहीं लगाई जाती है। उन पेशेंट में rl और एनएस लगानी चाहिए। mannitol इन्फ्यूजन एक दवा है जिसका इस्तेमाल acute renal failure, cerebral oedema यानी ब्रेन में एक्सेस fluid का जमा होना और ग्लूकोमा नामक स्थिति में आंखों के अंदर प्रेशर को कम करने के लिए किया जाता है। mannitol इन्फ्यूजन अतिरिक्त पानी को हटाकर काम करता है और प्रभावित क्षेत्रों में सूजन से भी राहत दिलाता है। इसका उपयोग अकेले या अन्य दवाओं के साथ में किया जा सकता है। mannitol iv mannitol और वाटर का एक सोल्यूशन होता है जो 5%, 10%, 15% और 20% कंसंट्रेशन में अवेलेबल रहता है। दोस्तों, mannitol iv को इंट्रावेनस इन्फ्यूजन द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई सारी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।